Hello, myself Neeraj Roy and welcome back to my YouTube channel. और जैसा कि आपने देख रहा है heading multiplying two digit number having same tens digit and ones digit sum is tens. तो जैसा कि आप समझ सकते हैं, हमारा जो Tens place में जो डिजिट होगी वो वो सेम होना चाहिए और सम वंस डिजिट का जो होना चाहिए वो टेन टेन होना चाहिए। तो इस तरह के मल्टीप्लाई हम लोग, इस तरह के दो डिजिट वाले नंबर्स को या तीन डिजिट वाले नंबर्स को कैसे हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं वो आज मैं आपको ट्रिक्स बताने जा रहा हूँ। तो आइए देखते हैं हम लोग। तो एक मैं क्वेश्चन लेता हूँ और उससे मैं बताता हूँ। क्वेश्चन ये है fifty three into fifty seven. अब अगर इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगी, विद इन सेकेंड आप बता सकते हैं मल्टीप्लाई करके। तो यहाँ पर देखिए आप सेवन और थ्री को अगर आप ऐड कीजिएगा तो क्या आएगा, टेन आएगी, सम हमारा टेन हो जाएगी। और अगर आप फाइव और हमारा Tens place को अगर आप ऑब्जर्व करें, मतलब दहाई वाले प्लेस को अगर आप ऑब्जर्व करें तो, तो ये दोनों क्या हमारी सेम है। तो इस तरह की क्वेश्चंस में आपको करने क्या है, जो आपका Tens place वाले जो रहेंगे उसका अपकमिंग नंबर फाइव के बाद क्या आने वाली नंबर है उससे मल्टीप्लाई करने। तो फाइव के बाद हमारी कौन सी नंबर आएगी, सिक्स। मल्टीप्लाई कर दीजिए, फाइव इंटू सिक्स क्या होगी, थर्टी। इसको एज it is यहाँ पे लिख लीजिए। अब हमें करना क्या है, ये वंस वाले को वंस वाले के साथ मल्टीप्लाई करनी है। तो थ्री इंटू सेवन क्या हो जाएगी, ट्वेंटी वन। तो ये आपका आंसर हो जाएगी थ्री जीरो टू वन। अगर हम लोग five three into five seven करेंगे तो। दूसरा क्वेश्चन लेता हूं, four six into four four, four six into four four लिए तो देखिए ये हमारा देखिए सिक्स प्लस फोर, वंस वाले क्या बना रहे हैं, वंस वाले डिजिट हमारा देखिए टेन बना रहे हैं। सम दोनों को अगर ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, टेन। और Tens वाले प्लेस का देखिए क्या हमारा दोनों सेम है, तो फोर, फोर के बाद हमारा अपकमिंग नंबर क्या है, फाइव। तो फोर इंटू फाइव करेंगे तो क्या आएगी, ट्वेंटी। तो यहाँ पर हम लोग ट्वेंटी लिख लेंगे। अब सिक्स इंटू फोर करेंगे तो क्या आएगी, twenty four. Six into four twenty four. तो ये two zero two four answer होगी हमारी। तो अब एक और नंबर ले सकते हैं हम लोग, दूसरा एग्जांपल लेता हूं, three one into three nine. तो यहाँ पर भी देखिए आप नाइन प्लस वन करेंगे तो टेन हो जाएगी। वंस प्लेस हमारा क्या हो रही है, टेन। और थ्री और थ्री Tens वाले प्लेस क्या है हमारे, सेम है। तो थ्री के बाद आने वाली नंबर क्या है, फोर। तो थ्री इंटू फोर हमारा क्या होगी, ट्वेल्व। और वन इंटू नाइन करेंगे तो क्या होगा, वन इंटू नाइन नाइन, तो हम लोग इसको लिखेंगे जीरो नाइन। तो ये हमारा क्या होगा, ट्वेल्व जीरो नाइन, जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे थ्री वन को थ्री नाइन के साथ। अब हम लोग नेक्स्ट नंबर लेते हैं one one seven into one one three, इस नंबर को मल्टीप्लाई करनी है। तो आप लोग कंफ्यूज मत होना, ये थ्री डिजिट आ गया सर कैसे करेंगे। सिंपल सा लॉजिक है, आप देखिए वंस वाले प्लेस को सेवन थ्री क्या बना रहा है टेन, और Tens वाले डिजिट पर देखिए दोनों क्या है, सेम नंबर है, इलेवन इलेवन है। तो इलेवन के बाद अपकमिंग नंबर क्या है हमारे ट्वेल्व, तो इलेवन इंटू ट्वेल्व करेंगे तो क्या होगा, वन थ्री टू होगा हमारा, वन थ्री टू जब हम लोग वन वन को वन टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो वन थ्री टू हो जाएगी। और अब क्या बचा, सेवन इंटू थ्री करनी है तो ट्वेंटी वन, तो two one, one three two two one. जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे one one seven into one one three को, तो आप देख सकते हो कितनी आसानी से हम लोगों का आ रहा है जब मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो आप लोग ये नोट करके लिख लेना, ये नोट करके लिख लो आप लोग। दो कंडीशन होती है, टू कंडीशन सेटिस्फाई करना चाहिए। पहला कंडीशन है हमारा number exist in tens place is same, और दूसरा हमारी क्या होगी, the sum of ones digit is ten. फिर से मैं आपको बता दे रहा हूं, जो नंबर Tens डिजिट में एग्जिस्ट करेगी वो सेम होना चाहिए, और दूसरा क्या हमारी, जो वंस डिजिट का सम, जो भी डिजिट वंस डिजिट में होगी वो दोनों का सम क्या होना चाहिए, टेन होना चाहिए। ये दो कंडीशन हमेशा आपको याद रहना चाहिए जब इस तरह की क्वेश्चंस आपके पास अगर पूछा जाए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आप लोगों के लिए और भी वीडियोज बना सकूं और इस तरह की ट्रिक्स आपको और भी देता रहूँगा। बाय।